माता सुंदरी उच्छे बजावार यो मेरे लाले पेयारे वदे नाल नहीं देदे लोरियां जिनानों में सिपहाड या ओ अखियां देकारे वदे नाल नहीं सरवजीत कौर ने इस लोरी नू इना वदिया गाया के हर एक दे दिल विच वस गई ए लोरी 1985 विच आई फिलम उच्छा दर बाबे नानक दाले गाई गई सी इसे तरह फिलम मामला गडबर है विच पिटवर्ती गाय का वज्जो गाई कोडी नू जिसने वी सुनेया है ओ कदे आपने आचेतेया चो सरवजीत कौर नू नहीं पुला सकदा सरवजीत कौर ने गाया कोका की गाया ए उस दे नाम नाल ही जुड़ गया इस गीद्धी सफलता ने सरवजीत कौर दे ना नाल सरवजीत कौर कोके वाली पक्का कर दिता ए नाहुन उनानू पंजाबी संगीत दे अंबर ते नवी पहचान दिन्दा है पंजाबी संगीत देखेतर विच सरवजीत कौरते सरवजीत शर्मा नाम एक ही गाय का दा है पंजाब दी इस गायक ने लोग गीत गाय जा कहलो उस दे गाय गीत लोग गीता वरगे बढ़ गए उस दी अवाज आते गायन लहजे विच जादू है आजवी जदो इस गायका दे गीत कन्नी पैंदे हन ता सरोते आप मुहारे वजद विच आजान दे हन सरवजीत कौर बेशक आपने आपनू जो मर्जी आखी जावे पर ओ लड़ाकी नहीं है सरवजीत कौर दा जनम पिता करिशन लालते माता स्रीमती अंबोधी कुखो पिंड दंदपुर जिला कपूर्थला विच 15 अक्तूबर 1904 नू होया इस गाय का दा व्यारवी शर्मा नाम दे व्यक्ती नाल होया जो ज्यादा चिर ना चल सक्या मेरे गोटे मुट बैके मैंनू देवो ना दिला से ओस रब ने ना लिखे मेरे लेखा विजहा से मैंनू रोण देवो एवे मैंनू चुपना कराओ मेरी कंब दी जुबान पेशक उस दा विवाहिक जीवन सफल नहीं रहे सक्या पर उस दे नाम नाल शर्मा शबद जरूर जुड़ गया इहना दे कारेक बेटे अमित शर्मा अते बेटी ने जनम लिया अमित शर्मा संगीत प्रड्यूसर है जिस दे अपनी संगीत कंपनी सरव रिकॉर्ड़स है सरव रिकॉर्ड़स दी स्थापना 2010 विच कीती गई सी जिसने पंजाबी संगीत उद्योग विच सार्थक संगीत लियाउन दी लोड महसूस कीती सी सरव रिकॉर्ड़स ने मई 2010 विच सरव जीत कॉर्ड द्वारा गाया आज दी रात नाम दा अपना पहला सिंगल ट्रेक रिलीज कीता इस तरह अमित शर्मा ने रुखानी अते अरत पूरन संगीत लियाउन लेई पूरे दिल नाल कोशिश कीती तीया जम दिया होन पराया की लिखिया जुदाया दिया दा की जोर बाबला रीता के होजेया जगने बढाया ना जान्दिया मिटाया दिया दा की जोर बाबला सरवजीत कौर दी बेटी स्कूल अध्यापका है सरवजीत कौर जदों अजे न्याणी जही सी उस वेले ही उस दी संगीत विच रुची सी ओ निक्के हथानाल तंती साज वजा लेंदी सी उसने अपने पिता दी खायश अनुसार ही गाई की दा खेतर चुणया सरवजीत कौर शर्मा ने गाई की दी अते कथक दी तालीम मास्टर सतीश जी जलंदर वालयातों हासिल कीती गाई की दे गुण उस्ताद पूरन शाहकोटी तो सिखे चरंदास सफ्री दे उद्दम सतका ओ अकाश पाणी जलंदर तक पुझी अते पहला गीद अखियांदा पाणी सरोत्या लेई पेश कीता अग्गे वदन तो पहला सरवजीत कौर दी मिठी आवाज विच परीत महंदर तिवाडी दा लिख्या गीत सुन लेए मिन्नी मिन्नी वीन वज्जे गाल सुनो जोगी मिन्नी मिन्नी वीन वज्जे मिन्नी मिन्नी वीन वज्जे हो गल सुन लेए वे जोगी मैली तवाच दावे दो तारा मिन्नी मिन्नी वीन वज्जे मिन्नी मिन्नी वीन वज्जे बेशक 1983 विच उस दी आवाज मामला गडबड है फिलम वाले तवे विच आ गई सी पर उस एलपी रिकार्ड 1984 विच आया इस तवेदा मुखडासी नील एदे माय काल्यां बागांदी महंदी ए उस दा पहला अते अंतला एलपी रिकार्ड सी उस तो बाद कैस्टांदा युगाग्या जिस विच उसने पौनी दर्जन कैस्टा पंजाबियानू अरपन कीतियां पंजाबी तो इलावा उसने हर्यानवी, पहाडी, गोजरी, सूफी अते उर्दू दियां गजलानू सुरीली आवाज विच गाया है इस तो इलावान उसने हुण तक पंजदाली दे करीब फिल्मा विच पिटवर्ती गाय का वजों गाया है रेडियो ते उस दा ए गीत बहुत ज्यादा मकबूल होया वे मैं जेहडे पासे देखा मैंनू तू दिसदा सरवजीत कौरने ज्यादातर सुहाग कोडियां, सिठनियां, महिये अते लोग गीत ही गायहान उसने जोवी गाया उपायदा रते वक्री किसमदा है सरवजीत कौरदा लड़का अमित शर्मावी अपनी मा दे पाय पूर्ण्याते चल के उच्चपायदा संगीत रिकार्ड करंदी लोड़नू महसूस करदा है इस नौजवान तो वड़ियां आसाहान एक गायका ने लोग गीता तो बिना परीत महंदर तिवाडी समशेर संदू, अमर मस्ताना, रत्तु रंदावा दे लिखे गीतानू आवाज दिती है सरवजीत कौरते डोली गुलेरिया वल्लो मौजविच गाय गीत दे बोल सुनो लांग आजा पतन चनादा यार लांग आजा पतन चनादो यार लांग आजा पतन चनादा सिर सद का में जाहां तेरी नाग यार लांग आजा पतन चनादा लोक गीता विच पंजदाली सालांदे योगदान करके सरवजीत कौर्णू संगीत नाटक अकादमी नमी दिल्ली वल्लो पारदे राष्टरपती स्री राम नाथ कोविंद वल्लो बेस्ट फोक सिंगर एवारड ते की सनामानत कीता गया स्रीमती सर्वजीत कौर्ण जी रेसे थी संगीत नाटक अकादमी आटक अवार्ड पर एवार्ड श्रीमती सर्वजीत कौर्ण जी रेसे थी संगीत नाटक अटमी आटक अवार्ड for her contribution to folk music of Punjab आपको लोक संगीत पंजाब के शेत्र में योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरसकार से सम्मानित किये गए सभी कलाकारों को मेरी हारदिक शुब कामनाए और बधाए इस समारों में उपस्थित कलाकारों के रूप में भारत की बहुरंगी संस्कृती के सर्वसेस्ट प्रतनिधी यहां एक अत्रित हुए सर्वसेस्ट मोहन सिंग एवारड उनी सो उनान्वे मोहम्मद रफी एवारड दो हजाराट कलासरी एवारड नवी दिल्ली उनी सो च्यासी नांदलाल नूरपुरी एवारड उनी सो नब्बे टाडी अमर सिंग शोकी एवारड उनी सो चरान्वे परकाश को रेवार्ड 1992 आदिशामलहान सरव जीदे परसिद गीतां दी गाल करियेता मेरा लांग गवाचा माजे दिये मौम्बतिये तहरी दी चाँ कर जाँ मैंनू ततरी दी चाँ कर जाँ जदोंदियां जदोंदियां लाइयां कियां मेरा दिल ठाख ठाख कर जाँ उड़ता जावी कावा उड़ता ते जामी कामा बैंदड़ा जामी मेरे पेखड़े है उड़ता ते जामी कामा बैंदड़ा जामी मेरे पेखड़े है उड़ता ते जामी कामा इकना दसी मेरी माराणी नू प्रोवेगी गुटियां वेख थे उठ दाते जामी कामा गुर्दीप सिंग नाल गीत छामा नी छामा सोणिये तेरे बिना होण जी नहीं लगदा जी करदा होड आमा सोणिये की कहके बुलावा तैन्नू तू मेरा की लगदैन बार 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 वाच्या मैं दिल दी किताब विच तेरा नाह सारे आं सवाल नंदे जवाब विच सारे नाते आं बे उलजे हिसाब विच तू ही सही लगने वे मैं किंज समझावा तैनू के तू मेरा की लगने की कहके बुलावा तैनू के तू मेरा की लगने चर्दे मिर्जे खानू आज कल सरवजीत कौरते ती गुरु नानक नगर जलंदर विच रेंदी है अते पंजाबी संगीत विच होर हिस्सा पा रही है असी वाए गुरु अग्गे अर्दास कर दे हां कि ए गाय का तंद्रुस्ती अते खुशाल जीवन जीवे तोहानू साड़ी एवी डी ओ किवे लगी सानू जरूर दसेओ ताकि असी तोहाडे सुजावादे हिसाब नाल होर चंगिया वीडियोज बणा सकीए सत्स्री अकाल